नमस्कार। मनपसंद जॉब नहीं मिल रही है, अच्छी डिग्री है, सब कुछ है, बार बार कोशिश कर रहे हैं और बार बार अगेन एंड अगेन rejection मिल रहा है। कितने ही इंटरव्यू दे चुके हैं लेकिन जो जॉब चाहिए वो नहीं मिल रही। मन में एक फ्रस्ट्रेशन आ गई है, चारों तरफ से rejection सुन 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 कर एक दिमाग में फ्रस्ट्रेशन घुस गई है। अपने आप को निकम्मा नाकारा समझने लगे हैं। हम कितने ही योग्य व्यक्ति हैं, लेकिन अगर बार बार किसी व्यक्ति को rejection मिलता है ना, तो बड़ा विद्वान व्यक्ति ही क्यों ना हो, उसके मन में भी एक हीन भावना पैदा हो जाती है। उसको ये लगने लगता है कि क्या मैं एक बेकार व्यक्ति हूं, क्या मेरी कोई वर्थ नहीं है इस दुनिया में, क्या वाकई में मैं इस जॉब के लिए लायक नहीं हूं, मैं इस जॉब के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं हूं। इंसान व्यक्ति योग्य होते हुए भी अपने आप को नाकारा और निकम्मा समझने लग जाता है। एक अलग ही तरह की भावना मन में घर करने लग जाती है। अगर आपके साथ में भी यह सब कुछ हो रहा है ना, तो आप ये तीन बातें ध्यान रखें। rejection मिल रहा है तो हताश ना हो, निराश ना हो। सबसे पहले अपने आप से पूछे कि यह रिजे-, कि यह rejection आपको पहली बार मिल रहा है। जीवन में कितनी बार आपको rejection मिले होंगे, कितनी बार आपने डिफिकल्टीज फेस की होगी और वापस आप उठे और वापस आपने अपना दम बताया, आपने अपनी योग्यता, आपने अपनी एबिलिटी बताई। तो वो देखें, उस rejection को एक प्रेरणा के रूप में लें। आप यह नहीं सोचे कि मुझे बार बार rejection मिल रहा था, अपने पुरानी बातें याद करें कि जब मुझे, जब आप मुश्किल में थे तो उस बातों को याद करें कि आप मुश्किल समय से कैसे निकले। वहां से आपको एक उम्मीद, एक होप, एक रे मिलेगी कि how to overcome a frustration, how to overcome struggles, how to overcome difficulties, तब आपको पता चलेगा। इसीलिए बार बार rejection मिले ना तो कभी निराश ना हो। सेकंड, आपको rejection मिल रहा है तो rejection से प्रेरणा ले। आप ये सोचे कि यार हो सकता है कि something is better than for me, हो सकता है मेरे लिए कुछ अच्छा हो।
साथ में यह भी सोचें कि आपको rejection किस कारण मिल रहा है। आखिर मैं जो जॉब चाह रहा हूं उस जॉब पर मुझे नहीं नियुक्त किया, मुझे नहीं अपॉइंटमेंट किया है, किसी दूसरे व्यक्ति को रिप्लेस किया है मेरी जगह, तो आखिर what is the reason behind of this, उस कारण को खोजें और उस कारण को दूर करने की कोशिश करें। Definitely you will get in next time your job which you like. अगर आप वो कारण फाइंड कर लेंगे ना, तो आप अपना मन पसंदीदा जॉब जरूर प्राप्त करेंगे। तो rejection मिलते हैं, हजारों लोगों को जीवन में rejection मिले, आपको ही नहीं मिले, लेकिन जिन लोगों को rejection मिले ना, उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और आगे बढ़े ना, फिर उन्होंने इतिहास रचा। इसलिए rejection से आप घबरा गए तो आप जीवन में कुछ नहीं कर पाओगे। थर्ड, लक्ष्य हासिल करने के लिए दूसरे रास्ते खोजें। आप कोई मनपसंद जॉब पाने की कोशिश कर रहे हो, आपको नहीं मिल रही, आपको जॉब वही पानी है, तो आप यूं मत करो नहीं यार अब मुझे वो जॉब नहीं, दूसरे रास्ते दूसरा काम करो, नहीं, लक्ष्य वही रखे, रास्ते नए खोजे। आपको लगता है कि यार मैं इस रास्ते पर चलता चलते मुझे डिफिकल्टीज मिलती है, मुझे कोई दूसरा रास्ता अपनाना चाहिए, लेकिन लक्ष्य वही होना चाहिए। ये लक्ष्य है, पहले आप इस रास्ते से जा रहे थे, आपको लक्ष्य नहीं मिल रहा था, आप उस इस रास्ते से जाए, हो सकता है आपको लक्ष्य मिले। रास्ते बदल दे लेकिन लक्ष्य न बदले। कोशिश करें कि मुझे वो लक्ष्य अवश्य मिले। अगर बार बार अगर आप अपना लक्ष्य बदलोगे ना, तो आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। कोई सा भी लक्ष्य लोगे, कोई सा भी, उसमें डिफिकल्टीज तो अवश्य आएगी। You will face many struggles in the way of your aim. जिस एम में कोई डिफिकल्टीज नहीं है, कोई बाधा नहीं है, तो वो कोई एम नहीं होता है। जब भी कोई लक्ष्य लेते हो उसमें हजारों बाधाएं आती है और बाधाएं आपको पार करनी होती है। तो जब भी आपको मन पसंदीदा जॉब न मिले और आप rejection की भावना गुजरो ना, तब ये बातें सोच लेना, आप उस rejection से बाहर निकल जाओगे।